Hello everyone, welcome back to my channel dreaminsightclasses। तो इस लेक्चर में मैं फिर से लेके आई हूँ पंद्रह क्वेश्चंस फॉर एनटीपीसी। तो इस वीडियो में काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस को मैंने ऐड किया है और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप हमारी नेक्स्ट आने वाली वीडियो को मिस ना कर पाएँ। ओके, यदि आपको हमारे पीडीएफ फाइल चाहिए या फिर अदर स्टडी मटेरियल आपको चाहिए तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 131, किसी वाहन का स्पीडोमीटर क्या मापता है? What does a vehicle speedometer measure? तो यहाँ पे किसी वाहन का स्पीडोमीटर है वो ताक्षणिक चाल मापता है, ठीक है। तो यहाँ इसका जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, तो किसी वाहन का स्पीडोमीटर ताक्षणिक चाल को मापता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 132, न्यूटन समतुल्य है। न्यूटन इज इक्विवेलेंट टू, न्यूटन किसके बराबर होता है, मतलब इसकी क्या वैल्यू होती है? तो न्यूटन की जो वैल्यू होती है वो होती है टेन टी पावर फाइव जायन, ठीक है, ये इसकी वैल्यू होती है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इसका आंसर हो जाएगा टेन टी पावर फाइव जायन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज का जो किस क्वेश्चन है वो है वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है कौन सी है? ऑप्शन ए आयन मंडल, ऑप्शन बी क्षोभ मंडल, ऑप्शन सी समताप मंडल, ऑप्शन डी बाह्य मंडल। यदि इसका आंसर आपको पता है तो आप इसका आंसर कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, कोणीय वेग परिवर्तन की दर को डैश कहा जाता है। What is the rate of change in angular velocity? Option A कोणीय संवेग, ऑप्शन बी कोणीय विस्थापन, ऑप्शन, ऑप्शन सी आवृत्ति, ऑप्शन डी कोणीय त्वरण। तो यहाँ पे इसका आंसर होगा जो हम कोणीय वेग के परिवर्तन की दर को कोणीय त्वरण कहते हैं, तो ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। क्योंकि डेफिनेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं तो आपको भी ये चीज़ भी याद रखनी पड़ेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूटन के गति का प्रथम नियम क्या व्यक्त करता है? Newton's first law of motion express. तो यहाँ पर जो न्यूटन के जो गति का पहला नियम है वो जड़त्व का नियम होता है कि वो, वो ये कहता है कि यदि कोई वस्तु है वो एक जगह पे स्थिर है, जब हम वो तब तक आगे की तरफ नहीं जाएगी जब तक हम उस पर कोई फोर्स नहीं लगाएंगे, तो वो उसे ही हम क्या कहते हैं, जड़त्व का नियम। तो न्यूटन के गति का जो पहला नियम उसको हम जड़त्व का नियम भी बोलते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जड़त्व का नियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक समान गति की अवस्था में त्वरण डैश होता है। In the same state of motion in acceleration is. तो यहाँ पे एक समान गति की अवस्था मतलब एक सेम स्टेट में जो मोशन है उसमें जो अपना एक्सेलरेशन है वो होता है जीरो, मतलब कि शून्य। तो ऑप्शन ए हो जाएगा यहाँ पे सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जड़त्व आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या है? What is the SI unit of momentum of inertia. तो यहाँ पे जड़त्व आघूर्ण का जो एसआई मात्रक है वो होगा केजी मीटर स्क्वायर, मतलब कि किलोग्राम मीटर स्क्वायर। तो ये क्वेश्चंस भी लास्ट किसी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो ऐसा ही मात्रक तो आपको याद ही करने चाहिए कि ये तो बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको निकालने भी आने चाहिए। ओके, या फिर मैं कोशिश करूँगी कि जो भौतिकी विमा होती हैं, जो डायमेंशन होते हैं, उसको किस तरीके से हम निकाल सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवृत्ति का विमीय सूत्र है। What is the dimension of recurring. तो ऑप्शन यहाँ पे जो ऑप्शन डी है वो हो जाएगा इसका सही आंसर। ठीक है, एम एल टी इनवर्स, तो ये इसकी क्या हो जाएगी, विमा हो जाएगी आवृत्ति की। तो आंसर इसका जो राइट आंसर है वो होगा option number D. Next question है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स इज, विद्युत चुंबकीय बल है, विद्युतीय चुंबकीय बल इसमें से किस नेचर को फॉलो करता है? Attractive in nature, repulsive in nature, attractive as well as repulsive in nature या नन ऑफ दीज. तो यहाँ पे इसका जो आंसर आएगा वो आएगा option number C, attractive as well as repulsive in nature, कि वो अट्रैक्टिव भी हो सकता है अपने नेचर के अकॉर्डिंग, रिपल्सिव भी हो सकता है, लाइक कि आकर्षण भी हो सकता है, प्रतिकर्षण भी हो सकता है, वो उसके खुद के ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो इसका जो, जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है वो अट्रैक्टिव, रिपल्सिव, वो अपने नेचर के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है, तो कोई भी हो सकता है। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, जब बर्फ़ पिघलती है तो what happen when ice melt. तो यहाँ पे ऑप्शन है कि जब बर्फ़ पिघलती है तो क्या होता है, यहाँ पे इसका आयतन घटता है, volume is decrease, volume increase कि आयतन बढ़ता है, या इसका आयतन या द्रव्यमान दोनों घटते हैं, या इसका आयतन घटता है जबकि द्रव्यमान बढ़ता है। तो यहाँ पे इसका जो आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी, कि इसका जो आयतन है, वॉल्यूम और जो मास है वो दोनों के दोनों क्या होते हैं, डिक्रीज होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। मिट्टी के घड़े में निम्नलिखित में से किस क्रिया के कारण जल ठंडा होता है? Which of the following actions water keep cool in clay pot. तो मिट्टी के घड़े में कौन सी क्रिया होती है जिसके कारण वो जल ठंडा रहता है? तो यहाँ पे वाष्पीकरण, तो वाष्पीकरण के कारण ही हमारा जो, अ, मटके का जो जल होता है वो ठंडा होता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना होगा क्योंकि एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, होमी भाभा पुरस्कार किस क्षेत्र के विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? In which field the Homi Bhabha award is, is given for outstanding contribution. तो होमी भाभा पुरस्कार है वो कौन से फील्ड में विशेष योगदान के लिए दिया जाता है? तो यहाँ पे नाभिकीय ऊर्जा, अ, जो अपना फील्ड है उसमें होमी, अ, भाभा पुरस्कार दिया जाता है। तो ऑप्शन, अ, 2 है वो अपना सही आंसर हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पराश्रव्य वे ध्वनियाँ हैं जिसकी आवृत्ति होती है, जो पराश्रव्य ध्वनियाँ हैं उनकी आवृत्ति कितनी होती है? ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, अ, चाहे कोई भी एग्जाम हो, राजस्थान पुलिस हो, दिल्ली पुलिस हो, RRB NTPC या एसएससी, सीएचएसएल, हर एग्जाम में मैं ये क्वेश्चंस को देखती हूँ, लाइक बीएड में भी, क्योंकि ध्वनि जो साउंड से क्वेश्चन ज़्यादातर यही पूछा जाता है, इसमें कंफ्यूजन का थोड़ा होता है। Ultrasonic are those sound whose frequencies, तो यहाँ पे 20,000 हर्ट्ज से अधिक, 10,000 हर्ट्ज से कम, 1000 हर्ट्ज से अधिक, ये इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कि, कि 20,000 हर्ट्ज से अधिक होती है इनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन 143, एक मकान में दो बल्बों में से एक बल्ब दूसरे से अधिक रोशनी देता है और इन दोनों में से किसका रेजिस्टेंस मतलब प्रतिरोध अधिक है? तो one of the two bulbs in a house one gives more light than other either of these two whose resistance energy is high. मतलब कौन से बल्ब की एनर्जी है वो ज़्यादा होती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अधिक रोशनी वाले बल्ब की, ऑप्शन बी है मंद रोशनी वाले बल्ब की, ऑप्शन सी है दोनों बल्बों में प्रतिरोध तुल्य है, ऑप्शन 4 है बल्ब की रोशनी की तीव्रता उसके प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करती है। ऐसा तो हो ही नहीं सकता, प्रतिरोध होगा तभी तो कुछ होगा। तो यहाँ पे जो आंसर आएगा इसका, जो मंद रोशनी वाला जो बल्ब है ना उसकी जो प्रतिरोध है उसका प्रतिरोध अधिक होगा। ठीक है, तो इसका आंसर होगा option number two. Next question है, निम्न में से अधिकतम द्रव्यमान किसका है? In which of the following has maximum mass. तो यहाँ पे न्यूट्रॉन का जो मास होता है वो सबसे अधिक होता है, तो इसका आंसर होएगा न्यूट्रॉन, सॉरी न्यूट्रॉन होएगा, तो इसका आंसर होएगा न्यूट्रॉन। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 145, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की? Who discovered the electromagnetic nature of the light. तो इसका जो आंसर होगा वो होगा मैक्सवेल। तो मैक्सवेल ने विद्युत चुंबकीय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर की खोज की है, तो इसका आंसर आएगा मैक्सवेल। ओके, तो यहाँ पे अपने 145 क्वेश्चंस कंप्लीट हुए। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, लाइक बटन को प्रेस करें और मैक्सिमम शेयर कर दीजिए, जिससे कि हर बच्चे को या हर स्टूडेंट को physics के क्वेश्चंस में कोई आ, मतलब प्रॉब्लम नहीं हो और वो आसानी से अपने एग्जाम को फाइट कर पाए। Okay guys, thank you, take care, bye bye.